हे गाइस कुछ टाइम पहले मैंने अपने इस चैनल पर videos डाली थी जिसमें मैंने आपको बताया था कि अगर आपके मोबाइल से आपके photos, videos या फिर किसी भी टाइप का डॉक्यूमेंट डिलीट हुआ है तो आप अपने मोबाइल को यूज़ करके उसको ईजिली रिकवर कर पाओगे। लेकिन उस videos के कमेंट्स में मुझे कुछ लोगों ने पूछा था कि भाई हमारा सेफ़ फोल्डर या फिर प्राइवेट सेफ में हमने जो भी डॉक्यूमेंट्स, photos, videos रखा था वो डिलीट हो गया और हम चाहते हैं कि उसको रिकवर कर पाए, लेकिन हमारे मोबाइल से नहीं हो रहा है। तो मैंने सोचा कि आप लोग को मैं एक ऐसा सजेशन दूँ जिसके थ्रू आप पीसी को यूज़ करके एक बार ट्राई करो, शायद से आपके मोबाइल का सारा डाटा रिकवर हो जाएगा। तो इस वीडियो में मैं आपको पीसी यूज़ करके बताने वाला हूँ। अगर आपका मोबाइल से रिकवर नहीं हुआ तो इस मेथड को एक बार ट्राई कर लो। 99% चांसेस है कि आपका डाटा रिकवर हो जाएगा, लेकिन अगर 1% नहीं होता तो उसमें तो मैं भी कुछ नहीं कर सकता, लेकिन लेकिन आप ट्राई कर सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पे जो सॉफ्टवेयर मैं यूज़ करने वाला हूँ उसकी लिंक जो है मैं आपको डायरेक्टली डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, ताकि आप लोग को इसको डाउनलोड करने में या फिर कहीं पर सर्च करने में प्रॉब्लम ना हो। तो आप डिस्क्रिप्शन से इसको डाउनलोड कर सकते हो।
तो फ्रेंड्स यहाँ पे मैं डॉक्टर फ़ोन सॉफ्टवेयर को जो है अपने पीसी में ओपन कर देता हूँ और उसके बाद मैं आपको सारा प्रोसेस समझाने वाला हूँ। तो चलिए मैं जैसे इसको ओपन करता हूँ तो यहाँ पे मुझे जो है कुछ इस तरह का आपको इंटरफेस देखने को मिलेगा, जहाँ पे आपको कुछ ऑप्शंस मिलने वाले हैं, जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हो। अब यहाँ पे ये सारे ऑप्शंस जो है इसको यूज़ कर सकते हो, लेकिन हमें जो है डेटा रिकवरी करना है, मतलब हमें जो है यहाँ पे सबसे पहला जो ऑप्शन है डेटा रिकवरी, उस पर क्लिक करना है। अब यहाँ पे आप जैसे क्लिक करोगे तो यहाँ पे आपको जो है इस तरह का इंटरफेस देखने को मिलेगा, जहाँ पे आपको अपने पीसी के साथ अपने मोबाइल को कनेक्ट करना है। यहाँ पे आपका डीबगिंग मोड ऑन होना चाहिए, जो कि आपका अगर ऑन नहीं होगा तो यहाँ पे आपका फ़ोन कनेक्ट नहीं होगा। अब जैसे यहाँ पे मैं अपने फ़ोन में जो है डीबगिंग ऑन किया और वहाँ पे अलाउ किया तो यहाँ पे हमारा जो है फ़ोन कनेक्ट होने लगा है। अब यहाँ पे कुछ इस तरह का आपको इंटरफेस देखने को मिलेगा। अब यहाँ पे आपके मोबाइल में भी कुछ अलाउ का ऑप्शन आने का, तो वहाँ पे आपको जो है सिंपली आपको अलाउ कर देना है। अब उसके बाद जो है आपका पीसी कनेक्ट होने वाला है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कनेक्टिंग हो रहा है। तो हमारा पीसी और फ़ोन जो है कनेक्ट हो चुका है। अब यहाँ पे हमें जो है इतने सारे ऑप्शन मिलते हैं, हम यहाँ पे किसी भी फाइल का बैकअप ले सकते हैं। अब यहाँ पे मैं आपको बता दूँ, आप यहाँ पे फ़ोन अपने से एसडी कार्ड या फिर अपने पेन ड्राइव या फिर अपने टूटे हुए मोबाइल का जो है डेटा रिकवर कर सकते हो। तो सिंपली हमें जो है अभी इसी मोबाइल से अपने डेटा को रिकवर करना है। तो यहाँ पे मैं सिंपली ऑडियो पर क्लिक करता हूँ, ताकि इसमें जो है मेरे बहुत कम फाइल्स है, जो कि मैं आपको डेमो में दिखा सकता हूँ। तो सिंपली नेक्स्ट करता हूँ। उसके बाद हमें यहाँ पे देख लीजिए कुछ इस तरह का इंटरफेस देखने को मिलेगा, जहाँ पे हमारा फ़ोन स्कैन हो रहा है। तो यहाँ पे थोड़ा सा वेट कर लेना आपको, आपके मोबाइल में जितने भी फाइल्स होंगे उस हिसाब से टाइम लगेगा। मेरे मोबाइल में बहुत कम ऑडियोज है या फिर ना के बराबर है, क्योंकि यहाँ पे सिर्फ कॉल रिकॉर्डिंग से जिसके थ्रू जो है मैं आपको डेमो दिखा रहा हूँ। तो जितना आपका मोबाइल में स्पेस होगा, जितना आपका डेटा होगा, उस हिसाब से यहाँ पे टाइम ले सकता है। तो यहाँ पे मैं आपको एक बात बता दूँ, अगर आपका डीबगिंग मोड ऑन नहीं होगा तो आपका फ़ोन कनेक्ट ही नहीं होगा, ठीक है। तो चलिए यहाँ पे मैं ओके कर देता हूँ।
देख लीजिए ऊपर यहाँ पे आपको देख लीजिए स्कैनिंग डिवाइस, वहाँ पे भी आपको जो है थोड़ा सा टाइम लगने वाला है। आपके मोबाइल में जो भी डेटा होगा वो यहाँ पे आपको दिखाएगा, चाहे आपने डिलीट भी कर दिया होगा तब भी आपको जो है यहाँ पे शो कर देगा। तो ये भी थोड़ा सा टाइम लेगा क्योंकि जो है बहुत सारा आपका डेटा होगा, उस हिसाब से टाइम लेगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हो मेरे पास सिर्फ कॉल रिकॉर्डिंग्स है, उसके सिवाय मेरे मोबाइल में कुछ भी डेटा है नहीं, और जो भी कॉल रिकॉर्डिंग्स थी वो मैंने डिलीट करी हुई है। तो यहाँ पे देख सकते हो आप अभी भी हमारा स्कैनिंग जो है वो चल ही रहा है, मतलब हमारे फ़ोन में जितना भी आज तक ऑडियो फाइल आया होगा वो सारा का सारा स्कैन करेगा। थोड़ा सा वेट कर लेते हैं, तब तक आप इस वीडियो को लाइक कर दो। और यहाँ पे साथ ही साथ मैं आपको एक बात बताना चाहता हूँ, यहाँ पे आप देख सकते हो ये जैसे ये कंप्लीट होता है उसके बाद ही आप सिलेक्ट कर पाओगे, उससे पहले नहीं कर पाओगे। तो यहाँ पे मैं आपको डेमो के लिए तीन फाइल जो है सिलेक्ट करके दिखा देता हूँ। उसके बाद हमें सिंपली रिकवर टू कंप्यूटर पर क्लिक करना है, या फिर आप चाहो तो डिवाइस में भी कर सकते हो। अब यहाँ पे लोकेशन जो है अपना पाथ चूज़ करके सेव कर सकते हो। तो देखिए हमारी तीनों फाइल जो है वो रिकवर हो चुकी है। अब यहाँ पे आप देख सकते हो जो भी पाथ पर आपने सेव किया होगा उस पर जाकर आपको देख लेना। तो सिंपली मेरा जो है डेस्कटॉप पर ही फोल्डर बना हुआ है, तो उसमें जो है यहाँ पे मैं डायरेक्टली देख सकता हूँ अपना डेटा। तो यहाँ पे जो भी तीन फाइल मैंने अपने मोबाइल से पीसी में रिकवर करी थी वो यहाँ पे तीनों आप देख सकते हो। बहुत ही ईजी है, बहुत ही सिंपल है। इस सॉफ्टवेयर के थ्रू आप जो भी डेटा रिकवर करना चाहते हो बहुत ही ईजिली कर सकते हो। हालांकि ये सॉफ्टवेयर फ्री नहीं है, लेकिन आपको पता ही है कैसे आपको इसको यूज़ करना फ्री में, तो आप अपने खुद अपने हिसाब से इसको डाउनलोड करके यूज़ कर सकते हो।
हालांकि मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि आप इसको परचेस करने के बाद ही यूज़ करें। अब यहाँ पे आप देख सकते हो, आप फिर से अगर चाहो तो अपना डेटा फिर से यहाँ पे जो भी सिलेक्ट करना चाहते हो उसको सिलेक्ट करके आप स्कैन करके रिकवर कर सकते हो। तो अब यहाँ पे जैसे मैं बैक करता हूँ तो हमारा जो है मेन सॉफ्टवेयर का इंटरफेस आ चुका है। तो अब यहाँ पे आप जो भी ऑप्शंस यूज़ करना चाहते हो बहुत ही ईजिली कर सकते हो।
तो फ्रेंड्स इस तरह से आप इस सॉफ्टवेयर को यूज़ करके बहुत ही अच्छे तरीके से अपने डेटा को रिकवर कर सकते हो, चाहे वो किसी भी टाइप का हो, videos, photos, ऑडियोज, कुछ भी डेटा होगा आपका रिकवर हो सकता है। ठीक है, आप इस मेथड को एक बार ट्राई करो, बहुत ही अच्छा सॉफ्टवेयर है। अगर वीडियो अच्छा लगा हो, यूजफुल लगा हो तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करना और चैनल पर पहली बार हो तो चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर कर देना। Thanks for watching guys, see you in the next video.